नमस्कार दोस्तों, Ambala Breaking News में आपका स्वागत है। और आज अंबाला हरियाणा विधानसभा के डिप्टी स्पीकर जो हैं वो खुद पहुँचे हैं और कार्यकर्ताओं से उन्होंने यहाँ पर मुलाकात की है। बातचीत के लिए इस समय हमारे साथ मौजूद हैं। सर, अंबाला आए हैं, क्या कुछ मुख्य कारण रहा, क्या कुछ बातचीत हुई है?
अभी दो दिन का सेशन हुआ है और इस सेशन के अंदर टोटल नौ बिल पास किए गए और ऐसे बिल इसके अंदर आए हैं। विशेष रूप से अगर मैं कहूँ तो एक तो जो बीसीए के आरक्षण को लेकर के जिसमें 50 परसेंट महिलाओं की भी भागीदारी देने का काम किया है और जो पिचहत्तर परसेंट जो नौकरियाँ जो हरियाणा स्टेट के अंदर जितने उद्योग लगे हुए हैं उनको लेकर के जो अभी इसमें पास हुआ है, उसमें एक युवाओं के अंदर उत्साह है। और ख़ासकर अगर मैं बीसीए की बात करूँ तो बीसीए की बहुत पुरानी मांग थी। बीसीए जो मोस्ट बैकवर्ड जिसको हम कहते हैं, उसके अंदर उनकी पंचायतों के अंदर कहीं कोई रिजर्वेशन नहीं थी। आदरणीय मनोहर लाल जी ने, हमारे जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उन्होंने ये फैसला करके, क्योंकि उनकी सोच है कि हर वर्ग को साथ लेकर के चलें। आज जो एससी के हमारे भाई हैं उनकी तो रिजर्वेशन है, लेकिन बीसीए जो हाथ से काम करने वाले लोग हैं ज़्यादातर, चाहे कोई कपड़े सिलता है, चाहे कोई बर्तन बनाता है, कोई कारपेंटर का काम करता है, कोई बाल काटने का काम करता है, और कोई अपनी दुकानदारी करता है, कोई मजदूरी करता है, कोई मिस्त्री है, ये इस टाइप के लोग हैं जो कोई ज़्यादा साधन संपन्न नहीं है और जो फाइनेंशियल तौर पर भी इतना कोई ज़्यादा इनके पास नहीं है, जिससे आज के समय के अंदर जो चुनाव होते हैं ये अपने दम के ऊपर चुनाव लड़ सकें बगैर रिजर्वेशन के, तो काफ़ी दिक्कत थी। इनकी दिक्कतों को समझते हुए, क्योंकि छत्तीस बरादरी से समाज बनता है और सबको सम्मान मिलना चाहिए, इसी तर्ज पर चलते हुए हमारी सरकार ने ये कहा कि हम अभी जो जनवरी के अंदर पंचायतों के चुनाव होने जा रहे हैं, इसके अंदर आठ परसेंट रिजर्वेशन बीसीए के लिए देने का काम किया है। जहां आठ परसेंट सरपंच बनेंगे, वहीं जो ब्लॉक समिति के मेंबर है या जिला परिषद के मेंबर है <clears throat> वो आठ परसेंट और कम से कम दो मेंबर बीसीए के होंगे। इसमें जो जिला परिषद के मेंबर है उसमें मैं कह सकता हूँ कि इसमें रिजर्वेशन आठ परसेंट की बजाय ग्यारह बारह परसेंट हो गई। वो इसलिए हो गई क्योंकि अनेक ज़िले ऐसे हैं, इसमें दस ज़िले ऐसे हैं जिसके अंदर अगर आठ परसेंट के हिसाब से करें तो केवल एक मेंबर बनता था। अब मिनिमम दो की कंडीशन है, कम से कम दो तो बनेंगे। उस हिसाब से अगर जिला परिषद के अगर अंदर हम देखें तो ये परसेंटेज जो है ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट बनती है। इसी तरीके से जो हरियाणा के अंदर जो ब्लॉक है उसमें से इकतीस ऐसे ब्लॉक हैं, अगर हम केवल आठ परसेंट देते तो उसमें एक एक ही मेंबर बनता, उसके अंदर भी कम से कम दो मेंबर बनेंगे। तो इससे ब्लॉक समिति में और जिला परिषद के अंदर तो दस परसेंट से भी ज़्यादा भागीदारी देने का काम किया है। आठ परसेंट गाँवों के अंदर जो है सरपंच भी जो है मोस्ट बैकवर्ड से बनेंगे। इससे बैकवर्ड क्लास अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है, अपने आप को आ, सरकार का धन्यवाद भी कर रहा है। काफ़ी मेरे पास फ़ोन भी आए और इसके लिए जो हमारे जितने भी साथी हैं उनका एक विचार है कि पूरे हरियाणा भर से मेरे पास फ़ोन आए हैं कि हम माननीय मुख्यमंत्री महोदय से टाइम लेकर के एक बड़ा फंक्शन करके उनका धन्यवाद करें। हमने उनको कहा है कि अभी कोरोना टाइम चल रहा है और जैसे ही ये ठीक होगा उसके बाद में एक स्टेट लेवल का फंक्शन करके माननीय मुख्यमंत्री का और हमारी जो सरकार का आभार जताने का काम जो है बैकवर्ड क्लास के लोग करना चाहते हैं। इसी के लिए इन साथियों ने का फ़ोन किया था कि हिसार जाओ तो हमारे पास मिलते हुए जाना। तो आज
सर, बैकवर्ड क्लास तो खुश कर दी है आपने। दो दिन के विधानसभा सत्र में कृषि कानूनों पर चर्चा को लेकर भी काफी गहमा गहमी हुई, कांग्रेस ने वॉकआउट भी किया, अभय सिंह चौटाला भी काफी कुछ बोलते हुए नजर आए। क्या लगता है कृषि कानूनों के मुद्दे पर किस तरह से सरकार जो है वो स्टैंड करती है?
भारतीय जनता पार्टी, जैसे मैंने पहले कहा कि सबका साथ सबका विकास, इसी तर्ज पे कार्य कर रही है। तीन जो कृषि कानून है ये किसानों के हित में है और ये तो कल तो प्रूव ही होगा, विधानसभा के अंदर भी प्रूव होगा। प्रूव इसलिए होगा कि हमने तो पहले ही कहा था जो विपक्ष है और कांग्रेस पार्टी है केवल और केवल किसानों को भ्रमित करने का काम कर रही है। आमतौर पर आपने ये तो देखा होगा कि विपक्ष चर्चा करना चाहता है और सरकार भागती है, लेकिन ऐसा इतिहास के अंदर पहली बार हुआ कि हमारी सरकार ने ये कहा कि हम चर्चा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन विपक्ष भागता हुआ नजर आया। विपक्ष रुका नहीं, क्योंकि उनके पास इन तीन बिलों के अंदर बोलने के लिए कुछ था ही नहीं। ये तीन भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस बात के लिए प्रतिबद्ध है कि किसानों की आय 2022 तक दुगुनी करनी है, उसी की दिशा में एक कदम उठाने का काम किया है। और माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने ये कहा था कि मैं धन्यवाद प्रस्ताव लेकर के आता हूं और आप उस पर खुल करके चर्चा करो, जो कमियां है वो बताने का काम करें और आप इस पर खुल करके बोलो। लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी भी और पूरी कांग्रेस के लोग इससे वॉकआउट कर गए और चले गए, उन्होंने वहाँ चर्चा में हिस्सा नहीं लिया। इसका मतलब यह है कि उनके इस बिल के अंदर ऐसा कुछ था ही नहीं जो उसके खिलाफ वो बोल सके।
सर, एक मामला चल रहा है सोनीपत हो या पानीपत हो, जहरीली शराब का, शराब माफिया पर किस तरह से शिकंजा कसा जाएगा? कल सदन में विज साहब भी काफी बोलते हुए नजर आए कि अगर किसी को भी बख्श दिया जाए तो उनका नाम अनिल विज नहीं है। क्या लगता है कि माफिया पनप रहा है हरियाणा में?
जब विधानसभा के अंदर फ्लोर ऑफ द हाउस हमारे गृह मंत्री माननीय अनिल विज जी ने पूरे स्टेट को ये आश्वासन दिया है, प्रदेश की जनता को आश्वासन दिया है कि कोई भी क्राइम किसी भी तरह का करेगा तो किसी भी सूरत में वो बख्शा नहीं जाएगा, क्रिमिनल को सज़ा मिलेगी। और जो आप जो सोनीपत की बात कर रहे हैं या कहीं भी कोई भी इस टाइप की कोई घटना होगी किसी भी टाइप की, तो निश्चित रूप से उनको सज़ा मिलेगी।
सर, आखिरी सवाल है, बड़ौदा के नतीजे क्या कुछ उम्मीद कर रहे हैं आप?
देखिए, मैं खुद बड़ौदा के गांव के अंदर जाके आया था और मैं वहाँ के जो रुझान था, जो आम लोगों का मत था कि सरकार के अंदर शामिल होना हम चाहते हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि योगेश्वर जी जो है चंडीगढ़ विधानसभा के अंदर पहुंचेंगे।
तो ये थे हरियाणा विधानसभा के डिप्टी स्पीकर, जिनका दावा है कि योगेश्वर दत्त हरियाणा विधानसभा में जरूर पहुंचेंगे। अपडेट देते रहेंगे, जुड़े रहिए हमारे साथ।